Hello everyone, क्या आप BRX खरीदने की सोच रहे हैं और confusing के कौन सी BRX खरीदना चाहिए आप EIB के तयारी कर रहे हैं या फिर किसी और परपस से, study के परपस से BRX खरीदने चाह रहे हैं मैं आज आपको तीन कंपनी के BRX बताने जा रहा हूं जो आपके लिए best रहेंगे चाहिए आपको English में पौलना हो या Hindi में पौलना हो मैं दोनों का review करने जा रहा हूं तो चली time नब इसकर तो भी हम direct point पर चलते हैं तो सबसे पहले हम Amazon आप खोल लेंगे और हम search करेंगे तो सबसे पहले जो BearX है वो English में है अगर आप English में BearX लेना चाहते हैं तो मेरे साब से आप Universal का BearX ले सकते हैं तो Amazon आप खोल लेंगे उसके बाद हम यहाँ पर search करेंगे Universal BearX यह आप देख सकते हैं कि Universal के BearX आ चुके हैं इस पर काफी अच्छा discount भी मिल ला है आपको Amazon पे तो जैसा कि आप देख रहेंगे आपको 8 subject का जो BearX से पूरा set आपको मिल जाएगा अगर आप अलग-अलग लेने चाहते हैं तो आप अलग-अलग भी ले सकते हैं आपको पता होना चाहिए जो BearX होते हैं उसका Diglaut Edition भी आता है मैं तो कहता हूँ कि English में ना खरीद कर जो है आप Diglaut Edition खरीदें English Medium वाले students को चाहिए कि वो अपने Hindi भी मजबूत करते चले और Hindi Medium वाले students उनको English तो करने ही करना है मजबूत है अगर वो successful loyal बनना है तो Hindi में आपको BearX मिल जाएगे Diglaut Edition में आपके उसके साथ English भी होगी जो English Medium के students है वो Diglaut Edition खरीद सकते हैं क्योंकि उनको भी अपने Hindi साही करना चाहिए तो Hindi Medium वाले students जो है वो Diglaut Edition खरीदे ही खरीदें क्योंकि उसमें English में भी लिखा होगा और Hindi में भी लिखा होगा तो हम Universal के Diglaut Edition BearX के तरफ हम सर्च करते हैं आप देख सकते हमाने सर्च कर दिया है तो अब यह देख सकते हैं के Universal के Diglaut Edition के BearX जहाँ पर आ चुके हैं Indian Contract Act हम open करेंगे तो आप यह देख सकते हैं तो आप यह देखेंगे के Diglaut Edition है तो यह तो होगी युनिवर्सल कमपनी के बेर एक्स की बात, दूसरी कमपनी है विराइट, विराइट के भी बेर एक्स बहुत अच्छे होते हैं, तो आप यह देख सकते हैं, विराइट के जो है बेर एक्स यहाँ पर ओपन हो चुके हैं, इसको ओपन करेंगे, यह एक Constitution of India, यह भी डिगलॉट एडिशन है, अगर आप डिगलॉट एडिशन लेना चाहते हैं, तो बिराइट का भी ले सकते हैं, बिराइट के जो बेर एक्स है मेरे पास रखे में हैं, बहुत अच्छा इसमें भी लिखा हुआ है, तिसरी कमपनी जिसके बेर एक्स आप ले सकते हैं, वह हैं उनीक के BearX तो जड़ एक तक है की उनीक के BearX यहाँ पर open हो चुखे हैं तो यह हैं उनीक का BearX उनीक के BearX भी बहुत अच्छे हैं इसके BearX भी मेरे पास रखे हैं तीनो कब अक्या जिखनी का अच्छ हैं अगर आप सिर्फ English में लेना चाहते हैं तो आप Universal का ट्राई कर सकते हैं लेकिन मैं आपको recommend कर रहा हूँ कि आप Diglott Edition ही लें Diglott Edition यानि कि Hindi और English दोनों में होगा इसमें आपको जाधा benefit मिलने वाला है अगर आप English Medium के students हैं तो भी आप ये Diglott Edition ले सकते हैं क्योंकि आपको Hindi में भी प्रकाड होनी चाहिए अगर आप Hindi Medium के students हैं तो ये आपको ले नहीं लेना चाहिए Diglott Edition क्योंकि आपको English भी मजबूत करनी चाहिए अगर आप आगे प्रेक्टिस करना चाहते हैं High Court में Supreme Court में तो आप Diglott Edition भी लें जो company के बेरेक्स मैंने आपको बताया है मैंने आपको bright company को बताया है जो कि आपके screen पर देख सकते हैं Universal का बताया है Universal का बताया है और जो बताया है unique का मैंने कुई rank नहीं दी ये तीनों ही company बहुत अच्छी है आप तीनों में से कोई भी ले सकते हैं अगर आप सिर्फ English में लेना चाहते हैं तो आप Universal का ले सकते हैं लेकिन मैं आपको फिर से कह रहा हूँ मैं आपको recommend करता हूँ कि आप Diglott Edition लें आपको दोनों language पर पकल होनी चाहिए Hindi Medium वाले students जो हैं आग बन करके Diglott Edition ले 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 या फिर ब्राइट का ले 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 या फिर यूनिक का ले सकते हैं I hope कि आपके सारे confusion दूर हो चके होंगे अगर आपको वीडियो अच्छे लेगी तो please like कर दे और चैनल को subscribe करना न भूले और साथी साथ bell icon को भी जरूर दबा ले क्योंकि मैं law से related काम की वीडियो लाता रहता हूँ